तो दोस्तों ये है Mahindra Scorpio M Hawk दो हज़ार तेरह का मॉडल है, डीजल कार है ये। और इस कार में आप देख सकते हैं कि इसकी जो हमने ऑयल डिपस्टिक यानी जो मोबिल चेक करने वाला जो गेज होता है वो निकाल दिया। तो यहाँ पर सफ़ेद सफ़ेद आपको धुआं धुआं यानी भाप जो है निकलती हुई दिख रही होगी, क्योंकि इस गाड़ी में जो है दोस्तों बैक कंप्रेशर बहुत ज़्यादा हो गया है और गाड़ी जो है इंजन ऑयल भी सर्विस से और दूसरी सर्विस के टाइम तक काफ़ी कम कर दे रही है। और इस गाड़ी में ब्लैक स्मोक की प्रॉब्लम भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि इसका जो सिलेंडर हेड है, आ, सिलेंडर हेड के अंदर भी इसमें दिक्कत है और इसमें जो है ब्लैक स्मोक और ग्रे स्मोक दोनों मिलाकर दे रही है। तो मैं आपको पीछे से भी दिखाता हूँ, चलिए आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, एक्सीलेटर एक्सीलेटर करो तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काला और ग्रे कलर का दोनों कलर का धुआं मिलाकर दे रही है ये। तो इसका सिलेंडर हेड जो है, सिलेंडर हेड के अंदर भी दिक्कत है। तो इसका पूरा इंजन जो है वो ओवरऑल करेंगे हम। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू देखते रहिए। तो अभी खुलवाएंगे इंजन के ये सभी पार्ट और पूरा इंजन खोलने के बाद में फिर आपको दिखाएंगे।
लगाओ जरा सेल्फ लगाओ।
तो दोस्तों आपने नोटिस किया होगा इसकी स्टार्टिंग जो है वो भी बहुत ज़्यादा लेट है, यानी हम जब क्रैंकिंग कर रहे हैं तो इंजन तो घूम रहा है लेकिन इंजन स्टार्टिंग नहीं पकड़ रहा है। तो हमने अभी इसमें पेट्रोल सुंघाया तो इंजन ये स्टार्ट हो गया है। तो चलिए अब इस इंजन को हम खुलवाएंगे और आपको दिखा रहे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा बैक कंप्रेशर है और इसका सिलेंडर हेड में जो वाल्व जो लगे होते हैं वो भी पूरी तरह से कट गए हैं। और बैक कंप्रेशर की कंडीशन ये है, इंजन ऑयल के छींटे आप देख सकते हैं कि गाड़ी जब स्टार्ट है तो इंजन ऑयल ऑयल के छींटे पूरी तरह से बाहर काफ़ी तादाद में आ रहे हैं। तो इसका इंजन जो है पूरी तरह से डैमेज हो चुका है और इसका इंजन हम पूरा ही ओवरऑल करेंगे और इसमें कौन कौन से पार्ट्स ख़राब हुए हैं वो दिखाएंगे आपको। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू देखते रहिए। ये Mahindra Scorpio M Hawk है। तो अभी पूरी फिटिंग खुलवाएंगे एक एक करके इंजन की सभी। तो इसका सभी पार्ट्स खोलकर बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद में आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों जब भी कभी अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी दिक्कत अगर कभी आ रही है तो इसका इंजन का ही काम कराना पड़ेगा। तो वीडियो में दिखाने का मकसद यही है कि इंजन में क्या क्या दिक्कत आती है और लोग हमारे पास में हमारी वीडियो देखकर फ़ोन करके या कमेंट करके पूछते हैं कि सर इसमें कितना खर्चा आता है या क्या होता है। तो आपको बता दूं कि इंजन में जो है दोस्तों सभी गाड़ियों में बराबर का खर्चा नहीं आता है, किसी में कम और किसी में ज़्यादा भी होता है। जैसे कि इसके चारों इंजेक्टर हैं ये भी डैमेज हैं, तो इसके चारों इंजेक्टर जो हैं ये भी हमें रिपेयर कराना पड़ेंगे या फिर हम चेंज करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके जैसे कि हाउस पाइप हैं जो पानी वाले, तो पानी वाले हाउस पाइप भी काफ़ी तरह से ये चटक गए हैं, ये फूल गए हैं और ये कमज़ोर पड़ गए हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं पानी इसका जो कूलेंट है बाहर आ रहा है। तो हाउस पाइप जितने हैं दोस्तों इंजन के टाइम पे हाउस पाइप जितने भी पानी वाले हाउस पाइप हैं वो ज़रूर बदलें, तभी इंजन करने का फ़ायदा है।
नहीं तो अगर आपने ऐसे ही लगा दिया तो इंजन के कोई भी पाइप फट जाए। जैसे कि इस साइड का पाइप है, इस साइड का भी आप देख सकते हैं, इस साइड का पाइप भी पूरी तरह से फूल गया है और कमज़ोर पड़ गया है ये वाला। तो इस पाइप को भी हम बदलेंगे। ये ये आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा कमज़ोर हो गया ये पाइप। तो पानी वाले सभी पाइप बदलेंगे। और दोस्तों इसका इंजन पूरा बाहर निकालने के बाद में इसकी हम अच्छे तरीके से धुलाई करवाएंगे। तो फाइनली दोस्तों इंजन को हमने पूरा बाहर निकाल लिया है और इसके जो फ्यूल इंजेक्टर हैं, तो इंजेक्टर पूरी तरह से जाम है इसके अंदर, और इसमें हमने पुलर लगाकर इसको निकाल रहे हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। तो जब बहुत ज़्यादा जाम हो जाते हैं तो इंजेक्टर जो है पुलर से ही निकालना होते हैं, क्योंकि बिना पुलर के अगर आप निकालेंगे तो साबुत नहीं निकलेंगे, तोड़कर ही निकालना पड़ते हैं। तो अभी हमने पुलर लगा दिया और इसको निकलवा रहे हैं। और इंजेक्टर जो है बहुत ज़्यादा जाम निकले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजेक्टर के ऊपर कितना सारा कार्बन डिपॉजिट हो गया है, कितनी सारी पपड़ी जम गई है इसके ऊपर। और दोस्तों ये किस रीजन से होता है, जो इंजेक्टर की जो वाशर होती है आगे जो लगती है, तो इंजेक्टर की वाशर अगर कट जाती है तब भी ऐसा होता है, या फिर ऊपर का जो ओवरिंग होता है वो कट जाता है तब भी इस तरह की दिक्कत होती है। अंदर जाके कार्बन जमा हो जाता है जिस एरिया में इंजेक्टर बैठता है, तो कार्बन ज़्यादा जमा होने की वजह से इंजेक्टर जो है पकड़ कर लेता है और जाम हो जाता है। तो अभी ये सब हम खुलवाएंगे और आप देख सकते हैं कितनी सारी गंदगी इसके ऊपर जमा है, लेकिन ये हम बिल्कुल साफ़ करके धोकर बिल्कुल रेडी कर लेंगे। उसके बाद ही हम इंजन की फिटिंग करवाएंगे, इसको बिल्कुल नया बना देंगे। तो दोस्तों ये है Scorpio M Hawk दो हज़ार तेरह का मॉडल, डीजल कार है ये कार। और अभी खुलवा रहे हैं हम इसका ऑयल सम्प, जो ऑयल चैम्बर जो कहलाता है, और इसका सिलेंडर हेड जो है वो हमने बाहर निकलवा दिया है। और दोस्तों जो धुआं आपको मैंने दिखाया था वीडियो में, उसमें दो रंग का धुआं आ रहा था, काला और ग्रे कलर का, यानी सुरमई रंग का और काला रंग का मिला के आ रहा था। तो ये एक नंबर का जो सिलेंडर है, इसके वाल आप देख सकते हैं, वाल पूरी तरह से डैमेज हो चुके हैं। और इस सिलेंडर पे आप देख सकते हैं एक नंबर का सिलेंडर और बाकी का जो पीछे वाला तीन नंबर का, ये दो सिलेंडर जो हैं वो पूरी तरह से डैमेज हो चुके हैं, ये वाला और एक नंबर वाला। बाकी दो सिलेंडर इसमें ठीक हैं, जैसे कि ये दो नंबर वाला और चार नंबर वाला लास्ट का, ये ठीक काम कर रहा है। लेकिन तीन नंबर वाला सिलेंडर और आपका सबसे आगे वाला एक नंबर वाला वो ख़राब है, जैसे कि ये वाला ख़राब है और दूसरा आपका एक नंबर वाला ये वाला, ये वाले के वाल जो हैं वो पूरी तरह से कट चुके हैं, इसकी सीलें डैमेज हो गई हैं। तो हम वाल जो हैं सभी चेंज कराएंगे और इसकी जो वाल सीलें हैं वो चेंज कराएंगे, हेड की ग्राइंडिंग का पूरा काम करवाएंगे। और सबसे पहले इसकी धुलाई करके इसको साफ़ करके तब हम इसको हेड वाले के पास में रिपेयरिंग होने के लिए, इसका ओवरऑल होने के लिए भेजेंगे। तो अभी ब्लॉक भी खुलवा रहे हैं अभी, तो ब्लॉक पे भी आप गंदगी देख सकते हैं। ब्लॉक खुलवाएंगे और उसकी क्रैंक शाफ्ट, इसकी पिस्टन पूरी बाहर निकाल कर फिर इसकी सफाई करेंगे। सफाई करने के बाद तब हम इसे ब्लॉक वाले के पास भेजेंगे इसमें स्लीव लगने के लिए।
तो दोस्तों सिलेंडर हेड हमने खुलवा दिया है, ब्लॉक भी हमने बाहर निकाल लिया है। ब्लॉक के अंदर से जो क्रेंक वगैरह लगी होती है वो टोटल पार्ट्स हमने सभी बाहर निकाल लिए हैं और इसमें काफ़ी गंदगी है, तो इनकी चलिए धुलाई करवाते हैं। और धुलाई करवाने के बाद में जितने पार्ट्स हैं ये इनको रेडी कर लेंगे और ये ब्लॉक और हेड जो है हम धुलाई करने के बाद ये भेजेंगे खराद वाले के पास में, जो कि इसमें खराद का जो काम होता है वो हम होने के लिए भेजेंगे। तो इसके अभी सभी पार्ट्स जैसे कि इसका ऑयल सम्प है, चैम्बर, ये सभी पार्ट्स जितने इंजन के खोले हैं एक एक करके सभी की धुलाई करवाएंगे। और ये इसके पिस्टन हैं, तो पिस्टन जो है दोस्तों चारों, ये चारों ही हम नए डालेंगे। हालांकि इसके रिंग और स्लीव ज़्यादा कटती हैं, लेकिन क्या होता है अभी ये गाड़ी तेरह मॉडल है और सन दो हज़ार तेईस अभी चल रही है, दस साल तो हो गया। तो दस साल कोई भी पार्ट्स चलता है तो वो कमज़ोर पड़ जाता है और लगभग लगभग चेंज करने की कंडीशन में ही हो जाता है। और ये गाड़ी जो है एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, तो हम इसके पिस्टन भी चेंज करेंगे, रिंग भी चेंज करेंगे, इसका गैसकेट वगैरह वो टोटल पार्ट्स सभी चेंज करेंगे। और ये इसका टाइमिंग कवर है, जो कि इसके अंदर ऑयल पंप भी इसी में लगा होता है, कंप्लीट होता है पूरा। तो ये भी काफ़ी गंदा है, इसकी धुलाई करवाएंगे और धुलाई करने के बाद सभी पार्ट्स एक एक करके रेडी कर लेंगे हम। और ये इसका रॉकर आर्म कवर है, जो केम शाफ्ट का कवर भी कहलाता है, यानी टैपेट कवर भी कहलाता है ये। तो ये इसकी धुलाई का काम चल रहा है अभी। तो दोस्तों डीजल में एक बार धोने के बाद में हम एक बार पहले इसे सिंगल एक बार पानी से धो लेंगे प्रेशर से, और ताकि इसके ऊपर की मिट्टी हट जाए। फिर इसके बाद में इसको चमकाने के लिए बाद में एक बार हमें धोना और पड़ता है, यानी कम से कम दो से तीन बार धुलाई होती है तब जाके सभी पार्ट चमकते हैं। जैसे कि ये सिलेंडर हेड है, सिलेंडर हेड भी हम पूरा साफ़ करके रेडी करके तब लेके जाते हैं खराद वाले के पास में, ताकि उसको काम करने में आसानी हो, उसको इतनी ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े। क्योंकि अगर गंदा संदा हेड ले जाकर अगर ऐसे ही हम रख देंगे तो हेड वाले को भी पहले बहुत मेहनत करना पड़ती है, तब जाके वो काम शुरू कर पाते हैं। और ये ब्लॉक है, ब्लॉक को भी हमने सिंगल हाथ एक डीजल से धो लिया पूरा, और उसके बाद में अभी पानी वाला प्रेशर लगवा रहे हैं। तो ब्लॉक की भी हम अच्छे तरीके से सफाई करके तब लेके जाएंगे। उसके बाद में इसकी बॉडी कटिंग होगी और उसमें नई स्लीप लगेंगी। तो अभी ये धुलाई करने के बाद में ये सभी पार्ट्स रेडी कर लेंगे, उसके बाद हम लेकर जाएंगे इसको खराद वाले के पास और बिल्कुल रेडी करा लेंगे। उसके बाद हम इसका फिटिंग का वीडियो आपको दिखाएंगे। तो फिटिंग का वीडियो अगले पार्ट में मिलेगा आपको। और ये गाड़ी के अंदर दोस्तों जितने भी पार्ट ख़राब थे वो एक एक करके हमने सभी चेक किए हैं। तो जैसा कि लोग हमसे कमेंट करके पूछते हैं सर कि कितना खर्चा आएगा, तो गाड़ी खुलती है तो पता लगता है। जैसे कि इस गाड़ी में आप देख सकते हैं ये इसका गियर बॉक्स के अंदर सामने लगा है क्लच बेयरिंग, जो स्लेव सिलेंडर कहलाता है, वो भी ख़राब है। और ये इसके इंजन माउंटिंग है, तो इंजन माउंटिंग ये वाला तो ठीक है राइट वाला, बाकी लेफ्ट साइड का ये वाला, ये माउंटिंग आप देख सकते हैं, इसका जो बोल्ट है स्टड है वो अंदर बैठ गया है, तो ये ख़राब है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, बाकी आपको इंजन की फिटिंग दिखाएंगे अगले पार्ट में।